1998 में रिलीज हुई शाहरुख खान की all time blockbuster film Kuch Kuch Hota Hai तो आपने देखी ही होगी। फिल्म में शाहरुख खान, काजोल और रानी मुखर्जी के अलावा शाहरुख की बेटी अंजलि को कौन भूल सकता है। फिल्म में चुलबुली अंजलि का किरदार निभाने वाली इस छोटी सी बच्ची का नाम sana saeed है। लेकिन दोस्तों, ये छोटी सी अंजलि अब बहुत बड़ी और काफी हॉट हो गई है और अब तो आप इस बच्ची को पहचान ही नहीं पाओगे। जैसा कि आप देख सकते हो, ये वही छोटी सी anjali khanna है जिसे आपने kuch kuch hota hai में देखा था। anjali khanna यानी sana saeed का जन्म 22 सितंबर 1988 को मुंबई में हुआ था। kuch kuch hota hai में बतौर बाल कलाकार के रूप में sana saeed को खूब सराहना मिली। इसके बाद वो साल 2000 में रिलीज हुई बॉबी देओल की फिल्म बादल और सलमान खान की फिल्म हर दिल जो प्यार करेगा में भी नजर आ चुकी हैं। इन दो फिल्मों के बाद सना बड़े पर्दे पर लंबे समय तक नहीं दिखी। सिनेमा के अलावा सना ने कई टीवी शोज भी किए हैं। इनमें बाबुल का आंगन छूटे ना, लो हो गई पूजा इस घर की और लाल इश्क जैसे कई शोज हैं। इसके अलावा वो कई रियलिटी शोज जैसे झलक दिखला जा 6, झलक दिखला जा 7, नच बलिए 7 और झलक दिखला जा 9 में भी नजर आ चुकी हैं। साल 2012 में रिलीज हुई करण जौहर की film student of the year में भी सना नजर आई थी। इस फिल्म में वो अपने हॉट लुक से फैंस का दिल जीतने में भी कामयाब हुई थी। फिलहाल sana saeed लॉस एंजलिस में है और सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव रहती हैं। इंस्टाग्राम पर भी उनके 7 लाख से ज़्यादा फॉलोअर्स हैं और वो आए दिन अपनी एक से बढ़कर एक तस्वीरें अपने फैंस के साथ साझा करती रहती हैं।